Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. Friend, 50 plus free cooking and baking courses देखने के लिए आपको हमारे FREE COOKING चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाना है। प्लेलिस्ट पर आपको 50 plus free cooking and baking courses courses की सभी रेसिपियाँ देखने को मिलेगी। ओके फ्रेंड्स, आप हमारी सभी रेसिपी को 200 ml या फिर 250 ml कप सेट दोनों में से कोई से भी कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, आज हम अपने ड्राई मसाला कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज हम रेसिपी नंबर 9 मोमोज मसाला की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। मोमोज मसाला, जिसको आप चाइनीज़ मसाला भी कह सकते हैं। चाइनीज़ रेसिपी में आप इस मसाले को यूज करके अपनी रेसिपी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, इस मसाले को घर पर बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। मोमोज मसाले की रेसिपी को शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टी टेस्टी मोमोज मसाला यानी कि चाइनीज़ मसाला बनाना शुरू करें। मोमोज मसाला बनाने के लिए मैं ले रही हूँ दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। काली मिर्च को कूटने के बाद तब आपको इसका स्पून से मेजरमेंट करना है। अब मैं ले रही हूँ मैगी क्यूब मसाला। इस मसाले से आपका मोमोज मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होने वाला है। ये देखिए फ्रेंड, इस टाइप का पैकेट आता है, इसमें मैगी क्यूब होते हैं। यह पैकेट वेज और नॉन वेज दोनों में ही आता है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सा भी मैगी क्यूब मसाला ले सकते हैं। इसके अंदर इस टाइप के क्यूब वाले पैकेट होते हैं। मैगी क्यूब मसाला कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाली हूँ। आप मैगी क्यूब मसाले को भी अपने घर पर आसान तरीके से बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब मैं मैगी क्यूब मसाले को अपने इस बाउल में डाल रही हूँ। फ्रेंड, मोमोज मसाला बनाने के लिए अब मैं ले रही हूँ अजीनोमोटो। अजीनोमोटो यानी कि एमएसजी ऑप्शनल में आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप एमएसजी पसंद करते हैं तो आपको मसाला बनाते समय अपने मसाले में एमएसजी डालना है। मैं अपने इस मसाले में अजीनोमोटो का यूज नहीं कर रही हूँ, मैं इसको स्किप कर रही हूँ। फ्रेंड, अगर आप एमएसजी को स्किप कर रहे हैं तो एमएसजी की जगह आपको प्लेन सॉल्ट लेना है। अगर आप एमएसजी यूज कर रहे हैं तो आपको नमक को स्किप करना है। फ्रेंड, एमएसजी जो होता है वह चाइनीज़ नमक होता है, इसे चाइनीज़ रेसिपी में यूज किया जाता है। मैं अपना मोमोज मसाला बनाने के लिए प्लेन सॉल्ट यूज कर रही हूँ। आप मोमोज मसाला बनाने के लिए चाइनीज़ नमक या फिर प्लेन नमक कोई सा भी नमक यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मोमोज मसाला बनाने के लिए नमक की क्वांटिटी कम लेनी है, क्योंकि हमने यहाँ पर मैगी क्यूब मसाला लिया था। मैगी क्यूब मसाले में भी नमक होता है। मैं अपने इस नमक को मोमोज मसाला बनाने के लिए इस बाउल में डाल रही हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ सफ़ेद मिर्च का पाउडर। सफ़ेद मिर्च के पाउडर से हमारी रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होने वाली है। फ्रेंड, रेसिपी में मसाले को यूज करते समय मसाला हमारा बाइंड रहे, इसके लिए मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर बाउल में डालने के बाद अब मैं ले रही हूँ अदरक का पाउडर। फ्रेंड, मोमोज मसाले को टेस्टी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ लहसुन का पाउडर। फ्रेंड, गार्लिक पाउडर की जगह अगर आपके पास गार्लिक सीजनिंग या फिर क्रश गार्लिक है तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं। गार्लिक पाउडर होममेड या रेडीमेड कोई सा भी ले सकते हैं। गार्लिक पाउडर के बाद अब मैं ले रही हूँ ओनियन पाउडर। गार्लिक और ओनियन पाउडर आपको ऑनलाइन या फिर ग्रोसरी शॉप पर आसानी से मिल जाएंगे। मोमोज मसाले में यूज होने वाले सभी इंग्रेडिएंट को बाउल में डालने के बाद इन सबको आपस में मिक्स करना है। फ्रेंड, सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स करने के बाद हमारे मसाले में कोई लम्स ना रहे, इसलिए इन मसालों को एक बार छलनी में छानना है।
मसाले को छलनी में छानने से आपके मसाले में जो भी कोई लम्ब्स होंगे वे सब लम्ब्स ख़त्म हो जाएंगे और आपका मसाला स्मूथ कंसिस्टेंसी में बनकर तैयार होगा। मसाले को छलनी में छानने के बाद छलनी में जो मोटा मोटा मसाला रह गया है, इस मोटे मोटे मसाले को वापस छने हुए मसाले में डालना है। इस मोटे मसाले को छाने गए मसाले में आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आप अपने घर पर आसान तरीके से मोमोज मसाला यानी कि चाइनीज़ मसाला बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, हमारा यह मोमोज मसाला पाँच बड़े चम्मच और वेट में पचास ग्राम के आसपास बनकर तैयार होता है। आप अपने मोमोज मसाले को एयरटाइट कंटेनर में करके सात से आठ महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड, आप अपने मोमोज यानी कि चाइनीज़ मसाले को कोई सी भी चाइनीज़ रेसिपी में यूज कर सकते हैं। इस मसाले को यूज करने से आपकी चाइनीज़ रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होने वाली है। फ्रेंड, आप अपने घर पर इस मसाले को ज़रूर बनाएं, क्योंकि हम अपने मोमोज एंड डम्पलिंग के कोर्स में मोमोज बनाने में इस मसाले को यूज करने वाले हैं। ये देखिए फ्रेंड, टेस्टी टेस्टी मोमोज यानी कि चाइनीज़ मसाला जो टेस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, उसकी हमने फाइनल प्लेटिंग कर दी है। आप भी अपने इस मसाले को यूज करके चाइनीज़ रेसिपी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आपको हमारे ड्राई मसाला के कोर्स में मोमोज मसाले की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बराबर में बने हुए बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। फ्रेंड, मोमोज मसाला की रेसिपी की वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। फ्रेंड, ड्राई मसाला के कोर्स में मोमोज मसाला की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की recipe number ten new flavour से बनी मसाला की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.